हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea और इस समय मैं Ainkho Pashu Mandi में हूं और आज की मंडी काफ़ी शानदार लगी है और बहुत सारी गायें सेल भी हुई है और कुछ गाय सेल के लिए अवेलेबल भी है। तो एक एक करके सभी गायों का डिटेल दिया जाएगा, जो बिक चुकी है और जो बिकने के लिए उपलब्ध है, उन दोनों का डिटेल इस वीडियो में दिया जाएगा। ये वीडियो थोड़ा सा लेट अपलोड कर रहा हूँ मैं। रीज़न ये था कि तबीयत हमारी ठीक नहीं थी, गले में प्रॉब्लम था, जिसके वजह से मैं ये वीडियो लेट अपलोड कर रहा हूँ। इसके लिए आप लोगों से माफ़ी भी चाहूँगा। और इस मंडी का डिटेल मैं दे दूँ, ये Ainkho Pashu Mandi सप्ताहिक पशु मंडी है। प्रति एक गुरुवार को ये मंडी लगता है और बिहार की राजधानी पटना से इस मंडी की दूरी 35 किलोमीटर है और दुल्हिन बाज़ार से इस मंडी की दूरी मात्र आधा किलोमीटर है। तो प्रति एक गुरुवार को ये मंडी लगता है। और एक चीज़ और कहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर किया करें। चलिए सबसे पहले ये वाली गाय का डिटेल देते हैं, जो कि सेल के लिए अवेलेबल है। ये गाय कितना डिमांड किया जा रहा है वो सब पूरी डिटेल दूंगा। सबसे पहले दांत के बारे में बात करते हैं तो ये गाय छः दांत में बताई जा रही है और गाय काफ़ी बढ़िया है, देख सकते हैं आप लोग। मिल्किंग भी बढ़िया है इसका, बॉडी स्ट्रक्चर भी ठीक ठाक है। छः दांत की बताई गई है और मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में अठारह लीटर बताया जा रहा है दोनों समय का। और इसका जो प्राइस रखा गया है वो सेवेंटी थाउजेंड यानी सत्तर हज़ार रुपया कीमत इस गाय का मांगा जा रहा है। बच्चा यहाँ पर देख सकते हैं, बछड़ा बच्चा है, मेल बच्चे के साथ में है ये, बाछा बच्चा है। गाय छः दांत पे है, अठारह लीटर दूध बताया जा रहा है। तो अठारह नहीं, लेकिन उम्मीद है कि ये गाय आराम से दोनों टाइम में चौदह लीटर तक दूध निकाल सकती है। और कीमत सत्तर हज़ार है, लेकिन कम ज़्यादा करके गाय जो है मंडी में मिल जाती है। और उम्मीद है कि ये गाय लगभग fifty five to sixty thousand तक मिल जानी चाहिए। पचपन से साठ के आसपास में ये गाय बहुत आसानी से Ainkho Pashu Mandi में उपलब्ध हो जाएगी। और बच्चा भी ताज़ा है, जो कि मात्र अभी चार से पाँच दिन हुआ है बच्चा देकर इस गाय को। गाय देख सकते हैं एक बार इस एंगल से, पूरा बॉडी स्ट्रक्चर। आगे और भी बहुत सारी गाय है, तो बने रहें वीडियो में, और भी अच्छी गाय का डिटेल देने वाला हूँ। और Ainkho Pashu Mandi में जो गाय सेल हुई है उसका भी आगे डिटेल देने वाला हूँ मैं। तो एक ये गाय जो कि मंडी की सबसे टॉप गाय है और बहुत ही शानदार क्वालिटी की ये गाय, तो कस्टमर भी इस गाय के पीछे लग रहे हैं। तो इसका पूरा डिटेल देंगे कि ये गाय का क्या डिमांड कर रहे हैं ऑनर। दांत की बात करें तो ये गाय छः दांत पे बताई गई है और कद काठी देख सकते हैं। दूसरी बार की ब्याई हुई गाय है और काफ़ी अच्छा बॉडी फ्रेम है इस गाय का, देख सकते हैं। डेयरी के लिए बहुत ही बढ़िया गाय है। हालांकि थोड़ा सा थनों में सूजन भी देखने को मिल रहा है, फ्रंट साइड से आप देख सकते हैं।
और अभी ताज़ा ब्याई हुई गाय है। तो इसके नीचे जो दूध बताया गया है वो 32 लीटर बता रहे हैं, लेकिन अभी जो वर्तमान में इसके नीचे दूध तैयार है वो 26 से 27 लीटर मिल्किंग है, लेकिन बता रहे हैं कि 32 लीटर तक दूध करेगी। लेकिन मुझे नहीं लगता कहीं भी एंगल से कि ये गाय 32 लीटर दूध करेगी। जहाँ तक मेरा अपना एक्सपीरियंस है, ये गाय दोनों टाइम में 20 लीटर के आसपास तक दूध निकाल सकती है। अपने पीक पर जब आएगी बारह दिन पंद्रह दिन बाद, तो 20 लीटर तक कहीं ना कहीं ये दूध निकाल सकती है गाय। तो बहुत ज़्यादा मंडी के अंदर में बोल देते हैं दूध वगैरह, तो आप जब आएँ तो अपने अनुभव से गाय ख़रीदें, दूसरे के बताए हुए बातों पे यकीन ना करें। कीमत की अगर बात करें तो ये गाय एक लाख बीस हज़ार रुपया डिमांड किया जा रहा है आज की Ainkho Pashu Mandi में। बच्चा यहाँ पर देख सकते हैं, ये ब्लैक एंड वाइट बछड़ा बच्चा है, ये भी मेल बच्चा है और एक लाख बीस हज़ार रुपया इस गाय का कीमत मांगा जा रहा है। तो ये गाय के नीचे कस्टमर लगे हुए हैं, बातचीत चल रही है, उम्मीद है कि ये गाय जो है बिक जाएगी। तो आगे इसका डिटेल दूंगा अगर सेल होती है तो। और एक बार और ऑर्डर वगैरह की बनावट इस एंगल से दिखा देता हूँ, देख सकते हैं 20 लीटर तक का मेरा अनुमान है कि दूध करेगी। आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितना ये गाय दूध निकालेगी। और अगर ये गाय मेरे हिसाब से एट्टी थाउजेंड के आसपास अगर मिल जाती है, एट्टी, एट्टी टू, अस्सी, बिरासी हज़ार के आसपास तक मिल जाती है तो ठीक ठाक होगी, उतना रेट तक ये गाय चलेगी, क्योंकि अभी छः दांत पे है और अच्छी गाय है, मिल्क भी निकालेगी ट्वेंटी लीटर। और आज के डेट में अगर बीस लीटर वाली गाय लेते हैं दांत में तो उससे कम में मिलती भी नहीं है पचहत्तर अस्सी से। और इस गाय का भी डिटेल देना चाहूँगा, दांत में मिल चुकी है ये गाय, चौदह लीटर इसके नीचे दूध बता रहे हैं ऑनर। हालांकि थोड़ा सा बॉडी फ्रेम मुझे इस गाय का बहुत बढ़िया नहीं लग रहा है, एच एफ मिक्स ब्रीड में है ये गाय। और इस एंगल से भी दिखाता हूँ आपको, दांत में मिली हुई है। बच्चा यहाँ पर देख सकते हैं जो कि बछड़ा बच्चा है, आ, मेल बच्चे के साथ में ये गाय है। चौदह लीटर दूध इस गाय के नीचे में बताया गया है और इस गाय का कीमत साठ हज़ार रुपया ऑनर डिमांड कर रहे हैं। और इसका भी कम ज़्यादा हो जाएगा मंडियों के अंदर में, जैसा कि मैंने बताया कि प्राइस हो या दूध हो ज़्यादा बताया जाता है और अलग-अलग जो है यूट्यूबर को अलग-अलग रेट भी बता देते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यापारी भाई हैं या किसान भाई। तो साठ हज़ार इसका डिमांड मांगा गया है, बच्चा मेल है, चौदह लीटर दूध। और एक गाय यहाँ पर सेल हुई है, तो इसका डिटेल दे देता हूँ कि ये गाय कितने में बिकी है, क्योंकि बिकी हुई गाय का डिटेल आप लोगों को दूंगा तो कुछ ना कुछ आप लोग अपना राय भी देंगे और जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस नहीं है वो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं कि क्या रेट में गाय कितने लीटर वाली मिल जाती है। तो ये गाय भी छः दांत में है और इसका धार वगैरह चेक किया जा रहा है कि चारों थनों से दूध बराबर आ तो रहे या नहीं, थनैला वगैरह का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो जब भी मंडी में गाय लें तो इस तरह का जो है दूध निकाल कर आप ज़रूर चेक कर लें ताकि थनों में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, धार वगैरह ठीक है या नहीं है।
तो 14 लीटर की कैपेसिटी वाली ये गाय है और आज के Ainkho Pashu Mandi में ये गाय अभी सेल हो चुकी है और मात्र ये गाय 45,000 में बिकी है। पैंतालीस हज़ार रुपया में ये गाय आज के Ainkho Pashu Mandi में बिक चुकी है। बच्चा इसके नीचे मेल है और ये गाय का पूरा बॉडी स्ट्रक्चर और पूरा जो इसका लंबाई चौड़ाई है वो देख सकते हैं। थनों की बनावट भी एक बार कवर करूंगा बैक साइड से। ये थनों की बनावट है। चौदह लीटर बताए हैं, चौदह लीटर बताकर दिया गया है। उम्मीद है कि ये गाय दोनों टाइम में दस लीटर के आसपास तक दूध निकालेगी। आप लोग भी अपना कीमती सुझाव ज़रूर दें और एक बार फ्रंट साइड से, आगे साइड से इसका वीडियो कवर करके पूरा इसका बॉडी स्ट्रक्चर एक बार दिखाना चाहूँगा। और दस लीटर के आसपास दूध निकालेगी। मेरा अपना एक्सपीरियंस है, अपने अनुसार बता रहा हूँ, हो सकता है उससे कुछ कम या ज़्यादा भी करेगी। और ये आगे से पूरा इसका देख सकते हैं बॉडी स्ट्रक्चर। और ये गाय सेल हो गई है, जो कि अभी अभी मैंने जिसका डिटेल दिया था, जिस गाय का एक लाख बीस हज़ार रुपये डिमांड किया गया था। तो कस्टमर लग रहे थे इस गाय के नीचे और मुझे ऐसा लग रहा था कि ये गाय बिक जाएगी, क्योंकि एक नहीं दो नहीं चार पांच कस्टमर लग रहे थे इस गाय के नीचे में। तो कितने में बिकी वो फाइनली बता देता हूँ। और जो पहला रेट है वो तो आपको पता ही है, अभी डिटेल दिया हूँ। छः दांत में गाय है और इसके नीचे दूध की कैपेसिटी बत्तीस लीटर बता रहे थे। वर्तमान में अभी अट्ठाईस लीटर इसके नीचे दूध तैयार बता रहे थे। एक लाख बीस हज़ार रुपया इसका डिमांड रखा गया था। लेकिन आज के Ainkho Pashu Mandi में ये गाय मात्र नाइन्टी थाउजेंड में बिकी है, जो कि मुझे थोड़ा बहुत महंगा ज़रूर लग रहा है। नाइन्टी थाउजेंड, नब्बे हज़ार रुपया थोड़ा सा ज़्यादा मुझे लग रहा है। मेरा जहाँ तक अपना राय था ये गाय eighty two eighty two thousand तक, यानी अस्सी से बिरासी हज़ार तक अगर मिल जाती तो बढ़िया होता। खैर वो गाय बिक गई है नब्बे हज़ार में। और एक गाय यहाँ पर ये जो कि सेल हुई है और यहाँ पर ये गाय बच्चा भी दे चुकी है और लगभग ये बच्चा देकर अभी डेढ़ दो घंटा हुआ है। तो यहाँ पर ये गाय सेल हो गई है। कितने में बिकी वो बताएंगे आपको और क्या डिमांड किया जा रहा था वो भी बताएंगे आपको। दांत में ये गाय मिली हुई है और इसके नीचे दूध 24 लीटर दोनों समय का ऑनर ने बताया है। और इस गाय का डिमांड पचहत्तर हज़ार रुपया किया गया था, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। और आज की मंडी में ये गाय मात्र सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में बिकी है, छियासठ हज़ार रुपया में आज के Ainkho Pashu Mandi में ये गाय सेल हो गई है, जो कि 24 लीटर दूध की कैपेसिटी बताकर ये गाय को बेचा गया। लेकिन लेने वाले भाई ने कहा है कि 24 नहीं, उम्मीद है कि दोनों टाइम में ये गाय 17-18 लीटर दूध निकालेगी। और यहाँ पर एक देसी ब्रीड की गाय देखने को मिल रही है और गिर से क्रॉस है, लेकिन गिर का बहुत ज़्यादा परसेंटेज इसमें नहीं है, ये आपको क्लियर कर देना चाहूँगा, जो कि मिक्स ब्रीड में है। हल्का परसेंटेज इसमें आया है, जो कानों की लंबाई चौड़ाई है उसके हिसाब से, और कुछ माथे की चौड़ाई भी थोड़ा बहुत माथे की चौड़ाई आई है। बाकी जो इसका बॉडी स्ट्रक्चर है वो गिर वाला नहीं है, हल्का सा आगे फ्रंट साइड से कुछ ना कुछ बनावट गिर का दिखने में मिल रहा है। दांत में ये गाय मिली हुई है और दूध की कैपेसिटी इसके नीचे 10 लीटर बताई गई है। पचपन हज़ार रुपया डिमांड है, बच्चा बछिया है इसके नीचे। और यहाँ पर एक और छोटी कद काठी की गाय देखने मिल रही है, तो इसका भी डिटेल दे दूं। आगे कुछ और भी गाय सेल के लिए अवेलेबल है तो उसका भी डिटेल दिया जाएगा, बने रहें वीडियो में। छः दांत की गाय है, दूसरा ब्यात है इस गाय का, बारह लीटर दूध बता रहे हैं ये गाय के नीचे में, जो कि बहुत ज़्यादा बता दिया इस गाय का दूध ऑनर ने। बारह लीटर किसी भी एंगल से ये गाय दूध नहीं निकालेगी। अडर वगैरह की बनावट देख सकते हैं, और बहुत ज़्यादा मेरे हिसाब से साढ़े सात से आठ लीटर तक दूध ये गाय निकाल सकती है। फिफ्टी थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, बच्चिया बच्चे के साथ में है ये गाय। बहुत सारे लोग हमें कमेंट करते हैं, ट्रांसपोर्टिंग वगैरह के बारे में पूछते हैं, तो ट्रांसपोर्टिंग भी अवेलेबल हो जाता है। अगर झारखंड वगैरह वेस्ट बंगाल वगैरह ले जाना चाहते हैं यहाँ से गाय, तो ईज़िली यहाँ से उपलब्ध हो जाता है ट्रांसपोर्टिंग सेवा। अगली गाय के तरफ चलते हैं और एक चार दांत की गाय देखने को मिल रही है, फर्स्ट टाइमर बछिया है ये, और इसका पूरा डिटेल देता हूँ। दांत में चार बताई गई है, दूध की कैपेसिटी इसके नीचे भी बारह लीटर बताया जा रहा है, तो बारह लीटर ये भी ज़्यादा बता रहे हैं। और मैं अक्सर वीडियो में कहता हूँ कि मंडियों के अंदर में प्राइस हो या फिर दूध हो, ये सब ज़्यादा बताया जाता है, तो आप अपने अनुसार गाय को देखकर समझ कर लें कि ये गाय कितना दूध निकालेगी, क्या प्राइस होना चाहिए, बॉडी स्ट्रक्चर क्या है, बच्चा इसके नीचे क्या है, कि रेट किसी एक चीज़ पे निर्धारित नहीं होता है। रेट बहुत सारे चीज़ों को देखने के बाद निर्धारित किया जाता है। बॉडी वेट क्या है, गाय की अडर की बनावट कितना है, और चारों थनों के बीच में गैपिंग कितना है, बहुत सारा चीज़ देखा जाता है। पैंतालीस हज़ार रुपये इस गाय का कीमत मांगा है, बच्चा इसके नीचे मेल है। तो चलिए वीडियो को यहीं करते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताएं।